गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज आप अपनी बुक में पेज नंबर ट्वेंटी फोर ओपन करेंगे। उसके बाद उसमें ऊपर देखिए, आओ गाएँ गुनगुनाएँ। मैं आपको जैसे बोल के बता रही हूँ, आपको भी उसको बोल बोल के पढ़ने का अभ्यास करना है। शुरू करते हैं। बरखा रानी बरखा रानी आएगी, अपना जल बरसाएगी, गर्मी दूर भगाएगी, हम सबका मन बहलाएगी, बरखा रानी आएगी, धरती को सहलाएगी, वन में हरियाली लाएगी, पशु पक्षी को नहलाएगी, बगिया को महकाएगी, बरखा रानी आएगी। तो आपको भी क्या करना है, ऐसे इस कविता को पढ़ना है और उसके बाद पेज नंबर ट्वेंटी फाइव उसमें दे रखा है आपको कुछ शब्द दे रखे हैं मात्राओं के, उनको आपको देख के अलग अलग मात्राओं वाली जो बकेट दे रखी है, जो बाल्टी दे रखी है, उसमें आपको फिल करना है। तो देखिए कैसे करेंगे। नीचे दिए गए शब्दों की बूंदों से पानी की बाल्टियाँ भरें। बूंदों तथा बाल्टियों में रंग भी भरिए, पेंसिल रंगों का प्रयोग करें। इसमें आपकी इच्छा हो जो उनसे आप इसमें रंग भर के और आप इसमें क्या करेंगे, जो ये दे रखे हैं शब्द उनको इस बाल्टी में भरेंगे। जैसे ए, अब ए की कोई मात्रा नहीं होती तो अब इसमें देखिए बिना मात्रा के शब्द कौन कौन से आए, तो देखिए अजगर, नल और उपवन, ये तो लिखेंगे आप इसमें ए में। अब है आ, अब इसमें आ की मात्रा के कौन कौन से शब्द आए तो आपको इसमें ढूंढना है। तो देखिए इसमें आ की मात्रा में आया है नाक, माला और गाय। जैसे मैंने लिखा है वैसे आपको भी अपनी बुक में फिल करना है। फिर ई की मात्रा के शब्द देखेंगे तो देखिए गिटार, सितार और चिड़िया। फिर बड़ी ई की मात्रा, मछली, मकड़ी, लीची। फिर इसमें देखिए छोटे ऊ की मात्रा के शब्द कछुआ, बटुआ और कुटिया। फिर बड़े ऊ की मात्रा के शब्द भालू, चाकू और तराजू। तो आपको क्या करना है, आपको इसमें इन बाल्टियों में ये जो शब्द दे रखे हैं अलग अलग मात्राओं के, उनको अलग अलग बकेट में, अलग अलग बाल्टी में लिखने हैं और इनको याद भी करने हैं इन शब्दों को। भाई आ की मात्रा में कौन से शब्द आते हैं, ई में कौन से आते हैं, बड़ी ई की मात्रा के शब्द कौन से होते हैं, छोटे ऊ की कौन से होते हैं और बड़े ऊ की कौन से होते हैं। इस तरीके से आपको इसको अपनी बुक में ही फिल करना है, बुक में ही लिखना है। धन्यवाद।